Hello friends, welcome to our channel rooftop gardener Karamveer. दोस्तों, आज की वीडियो tomato plants पर है। ये कुछ देसी वैरायटी के tomato plants हैं जो हमने 12 इंच के पोट में लगाए हुए हैं। दोस्तों, टमाटर ग्रो करना बहुत आसान होता है, बस आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। आज हम आपको फाइव सीक्रेट टिप्स बताएंगे जिससे आप गमले में बहुत आसानी से टमाटर ग्रो कर सकते हैं। टिप नंबर वन, सनलाइट, सूरज की रोशनी। दोस्तों, वैसे तो हर सब्जी वाले पौधे को धूप में ही रखना चाहिए। आप अपने tomato plants को धूप में ही रखें। इन्हें दिन में लगभग पाँच से छः घंटे की धूप ज़रूर दिखाएं। ज़्यादा गर्मी में इन्हें 50 परसेंट शेड में रखें। Tip number two, compost and fertilizer. दोस्तों, tomato plants को स्लो रिलीज कंपोस्ट या फर्टिलाइज़र पसंद होता है। दोस्तों, आप ऑर्गेनिक कंपोस्ट के रूप में वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद का इस्तेमाल कर सकते हैं। ध्यान रखें, ये पूरी तरह डीकम्पोस्ट हुई होनी चाहिए। दोस्तों, गर्मियों के मौसम में आप वर्मी कंपोस्ट का ही इस्तेमाल करें। आप महीने में एक बार मिट्टी की गुड़ाई करें और इसमें कंपोस्ट मिक्स करें और लगभग एक घंटे बाद पानी डालें। दोस्तों, लिक्विड फर्टिलाइज़र के रूप में आप सरसों की खली या ऑनियन पील फर्टिलाइज़र का प्रयोग करें। गर्मियों में आप ऑनियन पील फर्टिलाइज़र का प्रयोग करें। हर फर्टिलाइज़र का प्रयोग लगभग 15 से 20 दिनों के अंतराल पर ही करें। Tip number three, watering. पानी का आप ज़रूर से ध्यान रखें। मिट्टी में नमी, मॉइस्चर बनाए रखें। जैसे ही मिट्टी ड्राई, सूखी दिखे तो आप अच्छे से वाटरिंग करें। अगर मिट्टी पहले से गीली, नम हो तो पानी ना डालें। मिट्टी सूखने पर ही पानी डालें। मिट्टी सूखने पर अच्छे से पानी डालें ताकि जड़ों तक पानी ज़रूर पहुंच जाए। Tip number four, pollination. दोस्तों, ये tomato फ्लावर है जिसमें मेल और फीमेल पार्ट सेम फ्लावर में ही होते हैं। दोस्तों, वैसे तो पोलिनेशन प्राकृतिक होता है, मधुमक्खी, तितली, भंवरे आदि करते हैं, लेकिन अगर आपके टेरिस या Balconey में भंवरे आदि नहीं आते हैं तो आप इसे खुद भी बड़े आसानी से कर सकते हैं। आपको tomato फ्लावर को वाइब्रेट करना है, शेक करना है, हिलाना है, आपका पोलिनेशन आसानी से हो जाएगा। ये काम आप दिन में दो तीन बार करें जब तक फ्लावर फ्रूट्स में कन्वर्ट होने ना लग जाए। इससे आपके फ्लावर सूख कर गिरेंगे नहीं और 99% फ्रूट में कन्वर्ट होंगे। दोस्तों, आपको सिंपली tomato फ्लावर को वाइब्रेट करना है, शेक करना है, हिलाना है, जैसा आप देख रहे हैं। ऐसा करने से आपका पोलिनेशन सक्सेसफुली हो जाएगा।
Tip number five, pot size and soil mix. दोस्तों, tomato plants की जड़ें नीचे तक जाती है तो आप इन्हें 12 इंच के पॉट में ही लगाएं और पॉट गमले में नीचे होल ज़रूर से करें ताकि एक्स्ट्रा पानी होल से बाहर निकल जाए। दोस्तों, tomato plants की सॉइल मिट्टी वेल ड्रेन होनी चाहिए, इसमें पानी जमा नहीं रहना चाहिए। परफेक्ट potting soil mix बनाने की वीडियो मैं पहले शेयर कर चुका हूं, आप वहां से देख सकते हैं। आपको लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, आप इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखकर पॉट में काफ़ी अच्छे से tomato ग्रो कर सकते हैं। दोस्तों, tomato ग्रो करना बहुत आसान होता है, आप इसे ज़रूर से लगाएं। और हाँ दोस्तों, सपोर्ट के लिए आप इसे किसी लकड़ी की सहायता से बांध सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक share सब्सक्राइब करें। Thank you.